नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? मंगलदेव राशि परिवर्तन करने वाले हैं। 17 मई 2022 के दिन मंगलदेव शनि से अलग हो जाएंगे और शनि से अलग होने के बाद आगे दो ग्रहों से मुलाकात करने वाले हैं। अद्भुत योग यहां पर बनने वाला है और इस अद्भुत योग का आपके ऊपर कैसा प्रभाव जाएगा इसके बारे में भी मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। मंगल के राशि परिवर्तन का देश और दुनिया पर कैसा प्रभाव पड़ेगा इसका कुछ पार्ट तो मैंने अपने पिछले वीडियोस में बता ही दिया था। अगर आप सभी ने नहीं देखा है तो जाकर के जरूर देखिएगा। हमने चंद्र ग्रहण के बारे में भी बात करी थी, उस समय भी मैंने मंगल के राशि परिवर्तन के बारे में बात करी थी। उसके बाद संडे के लाइव सेशन में मैंने बहुत सारी प्रिडिक्शंस आप सभी को बताई थी, उसमें भी मैंने मंगल के राशि परिवर्तन का जिक्र किया था और आज तो हम उसके बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं। देखिए, मंगल जब भी राशि परिवर्तन करते हैं तो मंगल एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन में बहुत बड़ा योगदान देते हैं। मंगल बहुत ज़्यादा पावरफुल प्लैनेट है। मंगल के अंदर की जो एनर्जी है वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होती है और जिस भी घर में मंगल जाते हैं वहां पर एक एनर्जी फ्लक्चुएशन और एक एनर्जी वाइब्रेशन जो होता है उसकी कैलकुलेशन करना बहुत ज़रूरी होता है। जब मीन राशि में मंगल पहुंचने वाले हैं तब क्या रहेगा इसके बारे में हम जानने की कोशिश करते हैं। इससे ठीक पहले अभी बताता हूं। देखिए, मंगल और शनि अभी साथ में थे कुंभ राशि में। काफी सारे लोगों ने कहा था कि कुंभ और आ, मकर का भी शनि मंगल और कुंभ का भी शनि मंगल एक जैसा ही जाएगा और खराब जाएगा, बट हमने कहा था कि कुंभ में मंगल और शनि की युति इतना खराब नहीं करेगी, इतना परेशान नहीं करेगी, और वैसा ही हमें होता हुआ दिखाई दिया। यहाँ पर बड़े आराम से सिस्टमेटिक तरीके से 29 ऑफ अप्रैल को जैसे ही शनि ने ट्रांजिट किया तब से लेकर के अभी 15 मई तक के बीच में बहुत ज्यादा खराब घटनाएं यहां पर नहीं घटी मंगल और शनि की कुंभ में युति की वजह से, क्योंकि उसके पीछे कुछ एस्ट्रोलॉजिकल रीजंस थे जो कि मैंने अपने वीडियोस में भी एक्सप्लेन किए थे। अब यहां पर बात करते हैं मंगल के इस राशि परिवर्तन से क्या-क्या चीजें हो रही हैं। देखिए, मंगल कुंभ राशि से निकल के मीन राशि में प्रवेश करेंगे, तो जब जब मंगल मीन राशि में प्रवेश करते हैं तब तब सेना को काफी ज्यादा परेशानियां होती है, मिलिट्री को काफी ज्यादा परेशानियां होती हैं और उस वजह से देश और दुनिया में हिंसात्मक गतिविधियां बढ़ जाती है, क्योंकि अगर गतिविधियां नहीं बढ़ेगी तो सेना का या मिलिट्री का या पुलिस का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। तो इसीलिए जब अपराध बढ़ेगा तभी कहीं ना कहीं मिलिट्री या पुलिस का इस्तेमाल होगा। तो ये बिल्कुल कहीं ना कहीं जरूरी है और यहां पर मंगल का राशि परिवर्तन कुछ इसी तरह की घटनाओं को लेकर के आ रहा है। कुछ जगहों पर देखा जाए तो मिलिट्री शासन या फिर राष्ट्रपति शासन भी यहां पर लग जाता है, इस तरह के भी योग यहां पर बनते हैं।
मंगल जब राशि परिवर्तन करके मीन राशि में पहुंच रहे हैं तो वहां पर गुरु और शुक्र ऑलरेडी विराजमान है। मतलब कि मंगल का स्वागत गुरु अपने घर में खुद करने वाले हैं और साथ में शुक्र मंगल का स्वागत करने वाले हैं। अगेन एक और यहां पर Conjunction बन गया जो कि शुक्र और मंगल का Conjunction है। ये एक पुराना Conjunction है जो काफी समय से चलता आ रहा है और हर महीने कहीं ना कहीं नए रूप में यहां पर दिखाई देता है। और इस बार तो ये बहुत ही ज्यादा अद्भुत योग यहां पर बन रहा है, क्योंकि त्रिग्रही युति यहां पर देखने को मिलेगी कुछ दिनों के लिए। 23 May2022 को शुक्र यहां से ट्रांजिट करेंगे। उससे ठीक पहले 5 से 6 दिन यहां पर देखा जाए तो अभी मंगल, शुक्र और गुरु की त्रिग्रही युति यहां पर काम करेगी। अब मंगल और शुक्र की युति का रिजल्ट भी बड़ा अद्भुत आता है। मंगल और गुरु की युति का रिजल्ट भी बहुत ही ज्यादा अद्भुत है, देखने को मजा आएगा यहाँ पर। ये जो समय है ये आप सभी के रिलेशनशिप के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण समय है, क्योंकि ये समय में रिलेशनशिप में अच्छी चीजें करने के योग बन जाते हैं। शादी नहीं हो रही सालों से तो शादी के योग यहां पर बन जाते हैं। घर बसने के योग बनते हैं रात दिन घर उजड़ने के, तो ये एक बहुत ही ज्यादा प्लस पॉइंट है। कोर्ट केस करने जा रहे हैं, डिवोर्स के लिए फाइल कर रहे हैं या फिर अपने आप पार्टनर के ऊपर कोई एलिगेशंस लगा रहे हैं, रुक जाइए, थोड़ा थम जाइए, सही और गलत की पहचान करें, उसके बाद ही अपने कदमों को नेगेटिव डायरेक्शन में उठाने की कोशिश करिए तो आपके लिए थोड़ा सा अच्छा रहेगा। क्योंकि ये समय जो है, ये समय आपको दिखाएगा कि वाकई में आप सही गलती आ, सही चीज़ कर रहे हैं या कोई गलती करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस चीज़ को आपको थोड़ा सा समझना होगा, समझदारी के साथ आगे बढ़ेंगे तो मुझे नहीं लगता कि कोई परेशानी आएगी। ये जो समय रहेगा ये विवादों को दूर करने का समय है। खासकर ये 5 से 6 दिन जो हैं, जब त्रिग्रही युति यहाँ पर बनेगी तो ये त्रिग्रही युति विवादों को खत्म करने के लिए काफी ज्यादा जरूरी है और ये त्रिग्रही युति आप सभी के लिए काफी ज्यादा पॉजिटिव रिजल्ट्स यहाँ पर लाने की कोशिश करेंगी। तो ऐसे समय में शादी होने के चांसेस बन जाते हैं, ऐसे समय में मांगलिक कार्य होने के चांसेस बन जाते हैं, ऐसे समय में रिलेशनशिप्स स्ट्रांग बनने के चांसेस यहाँ पर बन जाते हैं। काफी अच्छा योग यहाँ पर दिखाई देता है। ये जो समय है ये 12 राशियों के ऊपर भी अलग तरह से प्रभाव डालता हुआ यहाँ पर नजर आएगा। इसको भी समझ लेते हैं कि 12 राशियों में से किस किस राशि के लिए क्या क्या फायदेमंद चीजें होने वाली है और किस राशि को कहां पर ध्यान रखना है। देखिए यहां पर देखा जाए तो मेष राशि वालों के लिए, क्योंकि मंगल मेष के कारक हैं और अपने घर से 12वें में यहां पर ट्रांजिट कर रहे हैं, जो कि कहीं ना कहीं थोड़ी सी परेशानी देने की कोशिश करेगा, बट हाँ अपॉर्चुनिटीज भी मिलेंगी और ये मंगल आपकी शादी के लिए बहुत ज्यादा काम करने वाला है। तो अगर आप मेष राशि के हैं, शादी करना चाहते हैं तो डेफिनेटली बहुत अच्छा समय है, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होगी।
वृषभ राशि के लिए यहां पर देख लिया जाए तो वृषभ राशि के लिए भी ये मंगल बहुत अच्छा काम करने वाला है। वृषभ राशि के लिए भी रिलेशनशिप के मैटर्स में यहां पर देखा जाए तो ये मंगल कहीं ना कहीं काफी अच्छे लेवल लेवल पे रिजल्ट्स देने वाला है। अगर आप किसी से प्यार करते हैं और अपने दिल की बात इजहार करना चाहते हैं तो बहुत अच्छा समय है। इन पांच छह दिनों में कर दीजिए अपनी दिल की बात किसी के भी साथ, काफी अच्छे रिजल्ट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। पैसों के मामले में थोड़ी सी सावधानी रखिएगा, खर्चा बढ़ेगा और एक्सपेंसेस थोड़े से ओवर हो जाएंगे, ऐसे चांसेस बनते हैं। इसके बाद यहां पर देखा जाए तो मिथुन राशि के बारे में बात कर लेते हैं। मिथुन राशि पैसा आने वाला है, बकाया पैसा मिलने वाला है और कहीं ना कहीं पैसों की वजह से आपको नुकसान जो हो रहा था वो भी खत्म हो जाएगा। इसके अलावा यहां पर देखा जाए तो प्रेम संबंध काफी ज्यादा अच्छे रहेंगे और प्रेम संबंध शादी में कन्वर्ट होते हुए भी यहां पर दिखाई देंगे। मतलब कि घर वाले अगर अग्री नहीं हो रहे थे तो वो अब आपके हो जाएंगे, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं आएगी। बात कर लेते हैं कर्क राशि के लिए। कर्क राशि वालों को थोड़ा सा सावधान रहने की जरूरत है, क्योंकि कर्क राशि के लिए ये जो समय है ये थोड़ा सा परेशान करने वाला समय है, स्ट्रगल है थोड़ा सा। और कर्क राशि वालों को स्पेशली रिलेशनशिप में छोटी-छोटी बातों को अवॉइड करना चाहिए ताकि आपको कोई दिक्कत कोई परेशानी ना हो और पूरा फोकस अपने काम पर रखें तो आपके लिए काफी ज्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। बाहर से कोई बड़ा ऑर्डर आपको मिल सकता है, इसके चांसेस जरूर बनते हुए दिखाई देंगे। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर सिंह राशि के बारे में। सिंह राशि का जो समय रहेगा ये समय भी काफी ज्यादा पॉजिटिव यहाँ पर जाता हुआ दिखाई देता है। सिंह राशि के लिए हालांकि भाग्य उतना ज्यादा साथ नहीं देगा, मेहनत बहुत ज्यादा करनी पड़ेगी, एफर्ट बहुत ज्यादा करना पड़ेगा, बट एफर्ट के बाद रिजल्ट मिल जाएगा। मतलब कि पार्टनर के साथ लड़ाई है तो समझाने में, चीजों को सही करने में आपको ही ज्यादा एफर्ट करना पड़ेगा और उसके बाद ही आपको रिजल्ट मिल पाएंगे। इसके बाद यहां पर बात कर लेते हैं कर, कन्या राशि के बारे में। कन्या राशि के लिए ये जो समय है ये थोड़ा सा नुकसान वाला समय है। यहाँ पर कन्या राशि ब्रेकअप हो सकता है आपका, रिलेशनशिप में काफी ज्यादा परेशानियां हो सकती हैं, इसीलिए आपको बहुत ज्यादा समझदारी के साथ काम लेना चाहिए। दूसरों की बातों में नहीं आना है, इस बात का ध्यान रखिएगा, नहीं तो वहां पर आपको परेशानियां ज्यादा रहेंगी। इसके बाद यहां पर देखा जाए तुला राशि के लिए भी थोड़ा सा संभल कर चलने वाला समय है। तुला राशि के लिए यहां पर ये जो समय रहेगा ये हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ज्यादा परेशान करेगा। तुला राशि रिलेशनशिप्स बहुत अच्छे रहेंगे बट हेल्थ में लापरवाही बिल्कुल भी नहीं करनी है, इस बात का ध्यान रखिएगा। गाड़ी चलाते समय विशेष ध्यान आपको यहां पर रखना है। अब बात कर लेते हैं यहां पर वृश्चिक राशि के बारे में। वृश्चिक राशि के लिए काफी ज्यादा अनुकूल समय है। शनि की साढ़े साती के, शनि की ढैया में इस तरह का जब योग बन जाए तो वो आपके लिए काफी ज्यादा फेवरेबल होता है और रुके हुए काम बनेंगे और रुकी हुई चीजें यहाँ पर अब आपकी पूरी हो जाएंगी, कोई दिक्कत कोई परेशानी आपको नहीं आएगी।
धनु राशि वालों को भी रिलेशनशिप में थोड़ी सी शांति रखने की जरूरत है। कुछ आर्ग्यूमेंट्स, कुछ परेशानियां हो सकती हैं, विवाद बढ़ सकता है, इस तरह के चांसेस बनते हैं। तो इसीलिए धनु राशि थोड़ा सा संभल के चलिएगा ताकि कोई दिक्कत कोई परेशानी ना हो। बात कर लेते हैं मकर राशि के लिए। मकर राशि के लिए काफी ज्यादा उत्तम समय है, पार्टनर का भरपूर साथ मिलेगा और चीजें अच्छी बनेंगी, शादी के योग बनेंगे आपके, नए लोगों से मुलाकात होंगी और नए रास्ते भी खुलते हुए नजर आएंगे। तो ये समय आपके लिए भी काफी ज्यादा फेवरेबल रहेगा। इसके बाद यहां पर बात कर लेते हैं कुंभ राशि के लिए। कुंभ राशि के लिए जो समय है ये काफी ज्यादा पॉजिटिव समय यहाँ पर जाता हुआ दिखाई देता है, क्योंकि कुंभ राशि के लिए ये कुछ पलों का समय या कुछ दिनों का समय है जो कि आप सभी को फायदा देगा। बट पैसों के मामले में सावधानी भी रखनी है, इस बात का भी ध्यान रखिएगा, नहीं तो वहां पर नुकसान के भी यहाँ पर योग यहाँ पर बन जाएंगे। अंतिम राशि मीन राशि, क्योंकि मीन राशि में ही सारी खिचड़ी पक रही है, मीन राशि में ही त्रिग्रही योग भी यहाँ पर बन रहा है, मीन राशि में ही गुरु, शुक्र और मंगल विराजमान हैं, इसीलिए मीन राशि को काफी ज्यादा बेनिफिट्स यहां पर मिलता हुआ नजर आएगा। मीन राशि के लिए एक प्रोएक्टिव और एक रिचार्ज का समय है यहाँ पर। मीन राशि आप फटाफट से अपने आप को चार्ज कर लीजिए और अपने आप को बैलेंस कर लीजिए। ये समय आपके लिए काफी ज्यादा फेवरेबल रहेगा। आपकी उम्मीदें पूरी होंगी, आपके काम पूरे होंगे, आप एक अच्छे लेवल पे अपने लाइफ को बैलेंस कर पाएंगे और चीजों को अच्छा करने की कोशिश यहाँ पर जरूर करेंगे और आपको अच्छे रिजल्ट्स यहाँ पर जरूर मिल जाएंगे। आप सभी को अपने मन पर नियंत्रण रखने की जरूरत जरूर है। मन पर यहां पर कंट्रोल रखिएगा, मन को विचलित मत होने दीजिएगा और गलत एक्टिविटीज में इन्वॉल्व मत होइएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो तो सारी चीजें अच्छी हैं, नहीं तो चीजें खराब होने में समय ज्यादा नहीं लगेगा, क्योंकि शनि की साढ़े साती के अंदर चल रहे हैं। भूलिएगा बिल्कुल भी मत, शनि का प्रभाव भी है, गुरु का प्रभाव भी है, गलती से भी गलत काम मत करिएगा, नहीं तो नुकसान उठाना पड़ जाएगा। उम्मीद करता हूं कि सभी राशियों के लिए मंगल का ये जो ट्रांजिट है ये काफी ज्यादा फेवरेबल रहेगा और आप सभी को अच्छा फायदा देता हुआ नजर आएगा, क्योंकि 23-24 मई के बाद सिर्फ मंगल और गुरु की युति बच जाएगी और वो भी काफी ज्यादा अच्छे रिजल्ट देगी। तो वो सारा कैलकुलेशन करके ही आपको बताया है। उम्मीद करूंगा कि आप सभी को पसंद आएगा और उम्मीद करूंगा कि आप सभी के समय में भी काफी ज्यादा बदलाव देखने को मिलेगा। वीडियो को प्लीज लाइक कर दीजिएगा, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पर जरूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।